Hello ji, very very good afternoon. क्या हाल चाल? उम्मीद कर रहा हूँ सब लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत बढ़िया होंगे, बहुत तगड़े तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। आज हम लोग फिर से मिल रहे हैं science PYQs day number 14। ये सारे क्वेश्चन रेलवे में पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो सभी बच्चे इन सभी सीरीज Okay, आवाज़ एकदम बुलंद है,
हम लोग फिर से मिल रहे हैं science PYQs day number 14। ये सारे क्वेश्चन रेलवे में पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन।
ठीक है, आवाज़ एकदम बुलंद आनी चाहिए ना, पता भी चलना चाहिए हमारा session लाइव हो गया है ना। तो <coughs> साइंस के PYQs question है, सारे के सारे प्रीवियसली पूछे गए सारे तगड़े सवाल, तो इन क्वेश्चंस को ज़रूर देखें, ज़रूर पढ़ें। और इन सब सेशंस की पीडीएफ जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, GK GS by Deepak Sharma, GK GS by Deepak Sharma, आप इसको सर्च करिएगा। क्लास की पीडीएफ आफ्टर फाइव मिनट्स आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, GK GS, GK GS by Deepak Sharma, यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, very very good afternoon जी। सारे बच्चे जल्दी से ताबड़तोड़ तरीके से लाइव आ जाओ। लाइव आने का समय हमारा है होता है बारह बजे। ओके, डेली session इसी टाइम पे होता है। उम्मीद कर रहा हूँ अब तक जो बच्चे session अटेंड कर रहे हैं उनको भरपूर मज़ा आ रहा होगा, तगड़े तरीके से क्लास कर रहे होंगे। ठीक है, चलो session स्टार्ट करें। बोलो जी, session स्टार्ट। अच्छा एक चीज़ और, अभी तक जिन बच्चों ने इनरोल नहीं किया ना Unacademy Scholarship Test के लिए, प्लीज़ Enroll Now, क्योंकि 18 फरवरी 11 बजे ये टेस्ट रहने वाला है। ये टेस्ट अपने आप में, मैं डेली एक ही चीज़ बोलता हूँ, सेल्फ एनालिसिस टेस्ट है, अपने आप को जानने का सही मौका है, तो इसको जान लो। और जो बच्चा इसमें जानने के बाद पता चले कि टॉप रैंक ले आया है, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप ले जाए, बीस लकी विनर को मिलने वाले गिफ्ट वाउचर, ये फ्री में है, एक पैसा नहीं देना है, बस आपको कोड यूज़ करना है एग्जामो। यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डालो, एक कोड आएगा उसको डालो, एक्टिवेशन कोड में एग्जामो डाल दो और you are enrolled direct, बस इतना करना है। अठारह फरवरी के लिए तैयार हो जाओ बस, ठीक है। चलो session स्टार्ट करें। Are you ready? एक बार सारे बच्चे फटाफट से लिख दो रेडी, हम लोग तैयार हैं सर, एकदम जोश हाई होना चाहिए, हम लोग तैयार हैं। रेलवे के लिए जो सबसे तगड़ी चीज जो है जीएस के अंदर साइंस छुपा हुआ कहीं पोर्शन है, वो साइंस वाला पोर्शन यही है। मैं सारे क्वेश्चन करवाऊंगा अब तक के रेलवे में पूछे गए पिछले पांच छह सालों के जितने अच्छे सवाल हैं, सारे सवाल मैं यूट्यूब पे डेली बेसिस पर करवा रहा हूं। बस आपको एक काम करना है, आपको टेलीग्राम चैनल पर जाना है जो मैंने अभी आपको बताया, वहां पे पीडीएफ उठानी है और उन पीडीएफ को रगड़ देना है तगड़े तरीके से। डेली क्लास होती है बारह बजे, एक दिन नहीं छोड़ रहा हूं, जिस दिन छोड़ता हूं तो अगले दिन रिकॉर्डेड session आपको मिल ही जाता है, ठीक है। चलो तो session स्टार्ट करें, डन। चलो पहले क्वेश्चन पर आते हैं फटाफट से। पहला सवाल हमें क्या कहता है, सवाल को पढ़ो पहले। सवाल ये कहता है कि इनमें से कौन सा बैक्टीरियम रिस्पॉन्सिबल है दूध को दही बनाने के लिए। सर दूध दही वाला कंसेप्ट मुझे एक ही वर्ड याद आता है, बात बाकी वर्ड मैं नहीं याद करता। अब जब ये रेलवे में सवाल पूछा गया होगा तो निन्यानवे परसेंट लोगों का आंसर सही रहा होगा। कैसे? क्योंकि उन्होंने ढूंढ लिया होगा कि हमने तो पढ़ा हुआ दूध में एक एसिड है लैक्टिक एसिड, तो यहीं से रिलेटेड वर्ड लैक्टोबैसिलस आ जाएगा।
क्लियर है भाई इतना मामला? बिल्कुल छुपा हुआ सा क्वेश्चन था, डायरेक्ट एग्जाम में आएगा तो तुरंत ढूंढ डालेंगे। अब मुझे जल्दी से एक चीज बताइएगा, बैक्टीरियम बोला है तो मुझे एक चीज बताओ, बैक्टीरिया की खोज करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? Who discovered the bacteria? Bacteria की खोज करने वाला व्यक्ति कौन है? सर उस व्यक्ति का नाम है ए वी ल्यूवेनहॉक। क्या नाम है? A V Leeuwenhoek. दूसरा, अगर मैं इन्हीं व्यक्ति को बात भी करूं तो यार ये, ये वही बंदा नहीं है जिसने लिविंग सेल की खोज भी की थी, एक जीवित कोशिका की खोज करने वाला। हाँ सर यही है। अगर साल के बारे में बात करें तो 1674, मुझे ईयर भी याद रखना है, आजकल ईयर पूछा जाने लगा है। ठीक है भाई, अगला सवाल देखो, अब ये क्वेश्चन देखो ऐसे पूछा गया था, ये पूछा गया कि स्पाइरल शेप बैक्टीरिया का नाम क्या है? कोकी। रोड शेप बैक्टीरिया का काम नाम क्या है? बेसिली। स्पाइरल शेप बैक्टीरिया का नाम क्या है? स्पाइरलिन। ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा गया, ये बीच वाला, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता नहीं कितनी बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट सवाल है, what is the scientific name of modern day human? एक मॉडर्न डे ह्यूमन का साइंटिफिक नेम क्या होगा? जल्दी बताना क्या होगा, जल्दी जल्दी। होमोसेपियन हम लोगों ने पढ़ा हुआ, अब सब में सेपियन सेपियन है, मैं आंसर में क्या लगाऊं? हाँ जी जल्दी से, मॉडर्न ह्यूमन बीइंग का नाम, ये अच्छा सवाल है, लगा दो सारे बच्चे आंसर। अब यहाँ, यहाँ पे आधे ज़्यादा बच्चे रुके हुए हैं, क्या लगाएं आंसर, कैसा लगाएं, जल्दी लगाओ। बहुत बढ़िया, ठीक है। बी जो है ठीक ठाक सा लग रहा है भाई, हमने पढ़ाई होमोसेपियन है, सब में सेपियन है, तो सेपियन सेपियंस, ये करेक्ट आंसर होगा। पेपर में जाके कंफ्यूजन हो सकती है, पेपर में जाके कंफ्यूजन हो सकती है, वैसे गलती नहीं करके आनी है। अच्छा मुझे एक चीज़ बताना यार, <coughs> जब मैं ह्यूमन के बारे में बात करता हूँ, ये मानव शरीर है, मानव शरीर में जब हम शरीर को देखते हैं तो इसके अंदर कुल मिला के हड्डियाँ कितनी होती हैं? सर कुल मिला के हड्डियाँ 206 हैं। और कुल मिला के मसल्स कितने होते हैं? सर कुल मिला के मसल्स 639 होते हैं। सर सबसे लंबी हड्डी की अगर मैं बात करूँ कौन सी होती है? सर फीमर होती है। और सबसे छोटी हड्डी मिनिमम कौन सी होगी? सर नाक की होती है स्टेपिस। ये याद रख लेंगे, बिल्कुल बेसिक बेसिक से हमसे पूछा जाता है तो आंसर लगा देते हैं। ठीक है, जब ह्यूमन ब्लड के बारे में बात करते हैं तो ब्लड का पीएच कितना होता है? सर ब्लड का पीएच होता है 7.4, याद रख लोगे। अगर मैं ये बात करता हूँ पीएच, पीएच का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पोटेंजा या पोटेंशियल या पावर, ये सारा एक ही बात है। पावर किसका? ऑफ हाइड्रोजन का। ये वर्ड याद रख लेंगे, किसका होगा? हाइड्रोजन का होगा। बेसिक बेसिक बातें, इंपॉर्टेंट बातें। अगला सवाल, the exposure of gases pollutant sulphur dioxide में कोज, ये कह रहे हैं गैसिक पदार्थ है, जैसे प्रदूषण में सल्फर डाइऑक्साइड के संपर्क में आने से क्या हो जाता है? अगर मान लो ये हमारा कोई एक बंदा है, ये हमारा एक स्टूडेंट है, ये बल्ले बल्ले कर रहा हूँ, बल्ले बल्ले, या सल्फर के, सल्फर के क्लाउड है, सल्फर के क्लाउड। पहले तो बताना ये किस प्लेनेट में होगा ऐसा कि हमारा एक दोस्त चला गया है और वो सल्फर के क्लाउड देख पा रहा है, ये कहाँ पे होगा? अगर ऐसा मुझे दिखाई देगा ना सर, वो वीनस ग्रह है। कौन सा प्लेनेट है जिसके ऊपर सल्फर के क्लाउड दिखाई देते हैं? वीनस क्लाउड के ऊपर। अब ये कह रहे हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड हमें दिखाई दे रही है पॉल्यूटेंट में, दिक्कत क्या आएगी? हमारे फेफड़े खराब हो जाएंगे, किडनी खराब हो जाएगी, पेट में प्रॉब्लम हो जाएगी, एल्वियोली सांस की कुछ प्रॉब्लम होगी, ब्रोंकियाई में प्रॉब्लम होगी या पल्मरी एम्फीसीमा होगा। करेक्ट आंसर मैं क्या लगाऊं, क्या लगाऊं आंसर? भाई करेक्ट आंसर यहाँ रहेगा, हमें प्रॉब्लम होगी, लंग्स की प्रॉब्लम हो रही है। बेसिकली ये सारी प्रॉब्लम के अंदर हमें प्रॉब्लम होगी, लेकिन मेजर तौर पर जो सबसे नज़दीक आंसर आ रहा है वो आ रहा है डी। यहाँ पर हमें लंग्स की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। मैंने आपको उस दिन भी बताया था लंग्स का काम क्या होता है, फेफड़ों का सर सांस लेने का काम होता है। सांस लेने में हमने सबसे छोटी इकाई पढ़ी थी एल्वियोली। एल्वियोली क्या था, सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है और एक्सचेंज ऑफ गैसेस करता है, लेकिन वो तो जुड़ा हुआ किससे है, ब्रोंकियाइटिस, ट्रैकिया, इन्हीं से जुड़ा हुआ है, तो बीमारी हमें देखने को मिल जाएगी। ठीक है भाई लोगों, अगला क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट सवाल, which of the following is not the function of liver. Liver का फंक्शन नहीं होगा। लीवर क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है। कौन सी है सबसे बड़ी ग्रंथि भैया? लीवर है, यकृत है। हमने कहा सबसे बड़ी ग्रंथि यही है, लेकिन इसका ये वाला काम नहीं होगा। क्या क्या, सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। रिमूव करेगा बहुत सारे जो वेस्ट पड़े होंगे बॉडी के अंदर, अच्छा। प्रोटेक्ट करेगा गॉल ब्लैडर को, ठीक। स्टोर करेगा ग्लाइकोजन को, ओके। प्रोड्यूस करेगा बाइल, ये भी ओके। क्या आंसर मैं लगाऊं? लीवर का काम क्या होता है, लगाओ जी आंसर। लीवर का असली काम क्या होगा? लीवर क्या कर रहा है, सर्टेन वेस्ट को रिमूव करेगा, गॉल ब्लैडर को बचा के रखेगा, ग्लाइकोजन को स्टोर करेगा, प्रोड्यूस करेगा बाइल को। करेक्ट आंसर बी आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया, बी आंसर आ रहा है। लगाते रहा करो सारे। डी आ रहा है यार, प्रोड्यूस करता है बाइल तो प्रोड्यूस करता है। देखो बाइल, ये सबसे पहला आंसर यही होना चाहिए। देखो इसमें ना दो तरीके का है। जनरली जब हम ये कहते हैं ना remove certain waste from the body, तो वेस्ट का रिमूवल का काम जो होता है वो किडनी देखता है। वेस्ट का रिमूवल का काम किडनी देखता है। लेकिन जब मैं लीवर को देखता हूं ना, तो लीवर के जस्ट नीचे गॉल ब्लैडर होता है, तो ऐसे गॉल ब्लैडर को बचा के रखने का भी काम ये करता है। अब अलग अलग जगह पर इसका अलग अलग आंसर है, लेकिन अगर मैं इसको घूर घूर के देखूं तो क्या करता है ये, जितना भी हमारा वेस्ट प्रोडक्ट है हल्का फुल्का रिमूव करता है, लेकिन गॉल ब्लैडर को बचा के रखने का काम ऐसा जिसका नहीं होता है। ठीक है, तो ये पहली बात, ये दोनों ऑप्शन तो नहीं है। क्या करता है, ग्लाइकोजन, अच्छा, और बाइल, इन दोनों को देख लेगा, बचा क्या, इन दोनों में से एक आंसर लगाना होगा। तो मैक्सिमम जो है ये गॉल ब्लैडर को बचाता हुआ नहीं नजर आता है। बस गॉल ब्लैडर एक पोजीशन में होता है, ऐसा प्रोटेक्टेड लेयर नहीं होता। लेकिन ये वेस्ट वाला जब भी आता है ना, वेस्ट को रिमूव करने का, तो मुझे आंसर किडनी लगाता है, क्योंकि किडनी का काम क्या होता है, फिल्ट्रेशन का। हमेशा याद रखना किडनी का काम क्या होगा, सफाई का काम, फिल्ट्रेशन का काम, तो मुझे किडनी के ऊपर जाना है। तो एज सच इस क्वेश्चन का आंसर बी होना चाहिए। अगर मैं लीवर के बारे में बात करता हूं तो ये बाइल वाला जो आंसर है वो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि बाइल जूस का सिक्रीशन ये करता है। बाइल जूस पर गॉल ब्लैडर में चला जाता है और यही गॉल ब्लैडर से कहाँ जाता है सर, ये हमारे पेट में से निकला हुआ जो खाना है ना वहां पे जाता है। हमेशा मैंने आपको कहा है दो तरह के जूस निकलते हैं, एक बाइल से निकलने वाला बिलीरुबिन है, बिलीरुबिन है और एक है बिलीवर्डिन, एक है बिलीवर्डिन। तो याद रखना बिलीरुबिन अगर ज्यादा हो जाए, मैक्सिमम हो जाए, इंक्रीज हो जाए, तो पीलिया हो जाता है, जॉन्डिस हो जाता है, क्योंकि इसका कलर भी कैसा है, पीला। और वैसे बाइल जूस का कलर बिलीवर्डिन की वजह से क्या होता है, ग्रीन होता है। ये वर्ड क्वेश्चन ध्यान रख लेना कि बाइल जूस का कलर कैसा होगा, हरा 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 ऐसा होगा। आ गया। Which part of the flower become seed after going fertilization. ये कह रहा है निषेचन के बाद फूल का कौन सा हिस्सा बीज बन जाता है, बीज बन जाएगा, कौन सा हिस्सा, पॉलन का, कार्पल का, ओवरी का, ओव्यूल का। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा सवाल है। लगाओ, कौन सा भाग फ्लावर का सीड बन जाएगा जब वो फर्टिलाइजेशन में चला जाएगा, पोलन, कार्पल, ओवरी या ओव्यूल। पहली बात तो सर समझ से परे जा रहा है मामला, समझ से परे जा रहा है। एक बार डायग्राम देखें जरा, इधर देखो जी, हमारे पास ना दो तरह के फंक्शन होते हैं, एक होता है मेल पार्ट और एक होता है फीमेल पार्ट। लेकिन सवाल क्या कह रहा है सर, सवाल ये कह रहा है कि बीज जो है अंडरगोइंग फर्टिलाइजेशन। अच्छा, मतलब मुझे फीमेल पार्ट के ऊपर ध्यान देना है, तो मेल को मैं साइड कर दूं, तो मेल को मैं कैसे साइड करूं, एक एंथर और फिलामेंट, ये दो हिस्सादार नहीं होंगे। एंथर फिलामेंट, कोई ऑप्शन हमें ना दिखाई दे रहा है इसमें तो कुछ नहीं है सर, ठीक है आगे आओ। मैंने कहा फीमेल के जो भी पोर्शन हो गए, फीमेल के जो भी पोर्शन हो गए, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ओव्यूल और एग, सही बात है। ये क्या पार्ट हो गया, कार्पल, पिस्टल का पार्ट हो गया, यानी फीमेल पार्ट ही हो गया। अब क्वेश्चन क्या कहता है, सीड का पार्ट जब चेंज होगा, आपको दिखाई दे रहा है सर? हाँ सर दिखाई दे रहा है हल्का हल्का, ये रहा सीड, ये रहा, तो किसमें जाएगा, ओव्यूल में जाएगा। इधर आंसर क्या रहेगा, ओव्यूल आ जाएगा। समझ में आया भाई आंसर कैसे लगाना है, क्लियर है सबको? क्वेश्चन बहुत मजेदार है, आपसे अलग अलग सवाल पूछेगा, वो सवाल ही पूछेगा, बताओ मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन से हैं फ्लावर के अंदर, मेल वाले पार्ट, एक आएगा एंथर और एक आएगा फिलामेंट, ये दोनों पॉइंट याद। इधर आओ, फीमेल पार्ट में एक आता है स्टिग्मा, एक आता है ओवरी, एक आता है ओव्यूल, ये पॉइंट हम सीधा सीधा याद रख लेंगे। अब एक वर्ड हमने सुना हुआ है यार, पोलन ग्रेन्स उड़ के जाते हैं, ये एंथर से चिपके हुए हैं ना पोलन ग्रेन्स, यहाँ से उड़ेंगे, यहाँ से इनके बाद चिपक जाएंगे, ऐसा पॉइंट याद रखोगे। अगला सवाल, क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़ो फिर आंसर लगाओ। सवाल क्या कहता है, which of the following hormone is secreted by human ovary. पढ़ लिया सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन मानव अंडाशय द्वारा स्रावित होता है, मतलब रिलीज होता है, सिक्रीट होता है। एस्ट्रोजन, टेस्ट्रो, पहले तो ये वाला तो हटा दो, ये मेल वाला पार्ट है। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन में भी हार्मोन रिलीजिंग है, और ल्यूटिलाइजिंग हार्मोन और एस्ट्रोजन है। करेक्ट आंसर में क्या लगा किया हूं, लगाओ जी आंसर। ये हर बच्चे को आना चाहिए भाई, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर बहुत बढ़िया, एस्ट्रोजन होगा, एस्ट्रोजन होगा। अच्छा, एक हमने कहा था at the time of labour pain, at the time of labour pain एक हमारे पास यहाँ पे हार्मोन सिक्रीट होता है, उसका नाम क्या है, At the time of labour pain एक हार्मोन रिलीज होता है, उस हार्मोन का नाम क्या है सर? उसका नाम है ऑक्सीटोसिन। वर्ड याद रख लोगे, ऑक्सीटोसिन। क्लियर है भाई? ये छोटे छोटे सवालों पे हम ध्यान दे रहे हैं, इन्हीं को से हमें इंप्रूवमेंट लानी है। नेक्स्ट आ जाएगा, which of the following is the longest bone in human body? मानव शरीर के अंदर सबसे लंबी हड्डी, सर अब हमें कोई रोक नहीं सकता, फीमर होगी सबसे छोटी, स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट ही होगी। अच्छा मुझे एक चीज बताना यार, मेरे सामने ना हाथ की हड्डियों के बारे में पूछा गया, ध्यान से सुनना पहले सवाल। हाथ की हड्डियों में सबसे लंबी हड्डी कौन सी होगी? सवाल सुन लिया। ऑप्शन है ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना और हमसे ना और पूछना। ह्यूमरस, रेडियस और अल्ना, तीन हड्डियों के नाम और एक ऑप्शन नन ऑफ these पूछा गया। हाथ में पाई जाने वाली सबसे बड़ी हड्डी इनमें से कौन सी होगी? हाथ में पाई जाने वाली हड्डियों में से सबसे बड़ी हड्डी, तो आंसर क्या होगा? ह्यूमरस होगी। ह्यूमरस जो है याद रख लेना, longest bone of hand, longest bone of hand. हाथ में पाए जाने वाली सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होगी? हमारी ह्यूमरस होगी। आगे आ जाओ, which of the following metal is responsible for causing tie tie disease? ये हमने बहुत बार पढ़ लिया, blue baby syndrome, blue baby syndrome nitrate होगा, एक लगा दो जी नाइट्रेट। अगर मैं कहूँ मिनीमाटा, मिनीमाटा सर आंसर होगा क्या? मरकरी, मरकरी याद रख लेंगे। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कैडमियम रहेगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कैडमियम रहेगा। ये बहुत बहुत रिपीटिव क्वेश्चन है ये, इधर आओ, आज के बाद हम रटेंगे। हमसे पूछा गया अगर किसी के लंग्स सफेद कलर के कैंसर क्रिएट हो रहे हैं, एस्बेस्टो, मेसोथिलोमिया है, पिंक डिजीज है, मिनीमाटा। देखो अब मैं इंपॉर्टेंट पे लिख रहा हूँ, पिंक डिजीज पूछेगा, मिनीमाटा, मरकरी दोनों याद रख लेंगे, ठीक है। टाई टाई कैडमियम हो गया। लेड का डिसलेक्सिया हो गया, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लम्बिसम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, बाकी छोड़ सकते हैं। आर्सेनिक का ब्लैक फुट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सिलिका के लिए सिलिकोसिस है, ये भी हम याद रख लेंगे। उसके बाद आ जाओ क्रोमियम वाला, क्रोमियम से स्किन की प्रॉब्लम हो जा रही है, आगे आइएगा। कोल से ब्लैक लंग डिसऑर्डर है, आयरन से सिड्रोसिस, ये क्वेश्चन तुम्हारा एग्जाम में आया हुआ है, और नाइट्रेट से ब्लू बेबी सिंड्रोम है। एक बार मुझे जल्दी से बताना, तुमने अभी दो तीन चीज़ें पढ़ी। प्लम्बिसम, प्लम्बिसम किससे होता है यार? सिड्रोसिस किससे होता है यार? दो क्वेश्चन का फटाफट से आंसर लगाना, एक नंबर दो, नंबर तीन जल्दी से मेरे को बता दो पिंक डिजीज। चलो भाई तीन क्वेश्चन तो अभी तैयार हो गए मेरे। Plumbism, siderosis, pink disease. Plumbism किससे है सर? लेड से। सिड्रोसिस किससे है सर? लोहे से। और पिंक डिजीज किससे है सर? मरकरी से। किससे है? मरकरी से। और ये क्वेश्चन मैं बार बार पूछता हूँ कि मरकरी को मैं जब भी मरकरी को मैं जब भी किसी के साथ मिक्स करता हूं तो एक सॉल्यूशन बनता है, क्या बोलते हैं? अमलगम। अमलगम याद रख लोगे, अमलगम, ये मुझे याद रखना है। बोलो जी, मामला क्लियर हुआ? आगे चलूं मैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। Synapse gap is present between which of the following. ये हमने पढ़ा पढ़ा सा लग रहा है, कुछ गैप वैप वाला पढ़ा है, ब्रेन की और रीढ़ की हड्डी में शायद, दो किडनियों के बीच में, ये नहीं लग रहा है, ये नहीं लग रहा है, दो न्यूरॉन्स के बीच में और नन ऑफ these में। करेक्ट आंसर क्या आएगा? दो न्यूरॉन्स के बीच में। करेक्ट आंसर क्या आएगा? दो न्यूरॉन्स के बीच में। याद रख लोगे, साइनेप्स गैप्स पूछा जाए तो सीधा सीधा आंसर लगाना, दो न्यूरॉन के बीच में हमें देखने को मिलता है, कनेक्टिंग पॉइंट है, इन दोनों के बीच में ही लाई करता है। अच्छा, अगर मैं ये पूछूं एक महिला के अंदर, महिला के अंदर लार्जेस्ट सेल कौन सा होगा, तो आंसर क्या लगाओगे? महिला के अंदर सबसे बड़ा सेल क्या होगा? महिला के अंदर पाए जाने वाला सबसे बड़ा सेल, सर सबसे बड़ा सेल ओवम लगा दूं, चलो भाई ओवम लगा दिया। अगली बात, अगर मैं तुमसे ये कहूं फर्टिलाइजेशन टुक प्लेस, फर्टिलाइजेशन महिला के अंदर कहां पे होता है, तो इसका आंसर क्या होगा? फर्टिलाइजेशन टुक प्लेस वेयर, कहां पे होती है, तो आंसर क्या होगा सर? आंसर होगा फैलोपियन ट्यूब। क्या होगा? फैलोपियन ट्यूब। याद रख लोगे, फैलोपियन ट्यूब, ये मुझे याद रख लेना है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following region has the maximum biodiversity. ये क्वेश्चन वही अलग अलग तरीके से है। एक मुझे ये बताना, भारत के अंदर कुल मिला के टोटल हॉट स्पॉट कितने हैं? भारत के अंदर कुल मिला के हॉटस्पॉट कितने हैं? दूसरा मुझे बताना, सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी पहली बात होता क्या है, जहां पे जीव प्रजीव वेजिटेशन बहुत बेहतरीन हो, उसी को हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। अब सवाल क्या पूछा जा रहा है, आपको ये बताना है मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी हमें कहां देखने को मिलेगी। पोलार मतलब ठंडा ठंडा है, डेजर्ट मतलब रेगिस्तान है, नदी मतलब बहता हुआ है, ट्रॉपिकल मतलब आ हा ये ठीक लग रहा है। ट्रॉपिकल का मतलब क्या होता है, यहां पर हमें एवरग्रीन जंगल देखने को मिलते हैं। एवरग्रीन जंगलों में जनरली जो बारिश होती है, बारिश जो होती है वो 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा होती है। और 200 सेंटीमीटर का मतलब क्या है, इसको हम मेजर करते हैं रेन गॉज। एक इंस्ट्रूमेंट आता है, रेन गॉज क्या है सर, एक इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम मापते हैं कि कितनी बारिश हुई है। वही मैं बात करूं दुनिया में मैक्सिमम जो रेनफॉल देखने को मिलती है वो कहां पर मिलती है सर, दुनिया में मैक्सिमम रेनफॉल जो है हमें मेघालय के अंदर, मेघालय के अंदर एक लोकेशन है, क्या नाम है सर, मौसिन राम। मौसिन राम, ये दुनिया में सबसे ज्यादा रेनफॉल देखने को मिलती है। अगली बात, हॉटस्पॉट कितने हैं भैया, याद रख लेना 4 हॉटस्पॉट है। मुझे ना एक बार आंसर देना, सुंडा लैंड कोई सुना सुना लग रहा है क्या? सुंडा लैंड सर ये कौन सा पार्ट होता है सुंडा लैंड, भारत का कौन सा हिस्सा कवर होता है? अगर नहीं याद आ रहा तो थोड़ा सा याद रख लेना, सुंडा लैंड के अंदर हमारे अंडमान निकोबार कवर होते हैं, थोड़ा सा हिस्सा नॉर्थ ईस्ट का कवर होता है। इतनी बात मैं याद कर लूंगा। चेरापूंजी जो लगा रहे हैं, प्लीज मेक श्योर कि आज का अपडेट डाटा मौसिन राम कहता है। चेरापूंजी इस लोकेशन 10 किलोमीटर दूर है। अगर मैं थोड़ा सा ऐसे देखूं ना, ध्यान से सुनना, मान लेते हैं ये मेघालय, ये हल्का सा एक एरिया मेघालय का एरिया, यहाँ पे तीन हिल हैं, गारो, खासी और जैंतिया। कौन सी हिल है? गारो, खासी और जैंतिया। गारो, खासी, जैंतिया, ये तीन हिल्स हैं। ये तीनों क्या हैं भाई? ये मेघालय में लाई करती है और यहाँ पे आती है खूब बारिश। अब बारिश के लिए भाई मानसून भी तो आना चाहिए ना। मुझे कमेंट करके बताओ, जब मेघालय के अंदर इतनी तगड़ी बारिश होती है तो जो वो मॉइस्चर आता है, जो हवाएं आती है, जो पानी वाली हवाएं हैं, वो कहाँ से आती हैं? उसका नाम कोई होगा तो याद रख लें, उसका नाम होता है साउथ वेस्ट मानसून। अगला क्वेश्चन, भारत के अंदर कितनी तरह की हवाएं देखने को मिलती हैं? एक हवा ये है जिसको हम कहते हैं कि भारत के अंदर सबसे तगड़ा जो बारिश है वो ये लेकर आती है। दूसरी हवाएं कौन सी होती हैं? नॉर्थ ईस्ट मानसून, ये नंबर दो हो गई। और अगर कोई मुझसे पूछता है ना कि सर्दियों के टाइम में तुम ये बताओ, जो तुम दिल्ली, यूपी और ऊपर वाले जो हिमाचल में बर्फ कहाँ से गिरती है, तो इसका आंसर होगा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। क्या आंसर होगा? Western disturbance. अब समझिएगा, ये दोनों जो हैं वो सर्दियों का काम है, सर्दियों का काम है। ये जो काम होता है ये बारिशों का, मतलब समर के बाद वाला, समर के बाद वाला काम होता है, समर के बाद वाला। अच्छा यार एक चीज़ मुझे बताना, अभी रिसेंट तुमने बहुत सारे पेपर दिए होंगे, बहुत सारे पेपर दिए होंगे, उसमें मुझसे एक क्वेश्चन जो है तीन चार बार मैंने देख लिया था, काल बैसाखी, काल बैसाखी ये जो है हमें कहाँ देखने को मिलता है? मतलब अलग अलग जगह बारिश होती है ना, काल बैसाखी एक जगह है, या मैं लिखूं नोरवेस्टर, नोरवेस्टर, काल बैसाखी या नोरवेस्टर मुझे भारत के किस हिस्से में हल्की फुल्की बूंदाबांदी करते नजर आते हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेस्ट बंगाल होगा। क्या होगा जी? वेस्ट बंगाल होगा। भाई तुम्हें चीजें समझ में आ रही हैं? अगली बात, ये जो वर्ड है मॉनसून, ये वर्ड कहाँ से लिया गया है? It was derive from the word मौसिम। मौसिम कैसा अक्षर है? अरबी भाषा का अक्षर है, अरेबिक वर्ड है। और ये किसने दिया था? एक ट्रैवलर था जिसका नाम था अल मसूदी। क्या नाम था? अल मसूदी। इस आदमी ने, ये ट्रैवलर है, व्यापारी है, इस आदमी ने ये मॉनसून वर्ड दिया था। मामला क्लियर जी? आगे चला जाए, अगला सवाल देखते हैं। डॉट्स जो है एक ट्रीटमेंट है जो पेशेंट को दी जाती है अगर इनमें से एक बीमारी से ट्रीट करता है। एक का तो मैं आंसर देता हूं, एड्स का है एलिसा, तो ये वाला ऑप्शन मैं हटा देता हूं। तीन में से एक आंसर देना है, तीन में से एक आंसर देना है। क्या लगाओ आंसर? तीन में से एक आंसर लगाना है, ताबड़तोड़। भाई तुम सेशन को ना लाइक करते हो, आजकल बच्चे मुझे थोड़े बहुत ऊपर नीचे नजर आ रहे हैं, कहाँ चले गए हो?
लगा डी आंसर आ रहा है, टीबी के लिए दिया जाता है। डोट्स का मतलब क्या होता है? डायरेक्टली ऑब्जर्व्ड ऑब्जर्व्ड थेरेपी, याद रख लो ऐसे कुछ, डायरेक्टली ऑब्जर्व्ड थेरेपी, ये इसका हल्का सा नाम आप याद रख सकते हो टीबी के लिए। टीबी के लिए एक वैक्सीन भी देते हैं, BCG vaccine, BCG vaccine, full form क्या है इसकी? फुल फॉर्म क्या है? बेसिलस कैल्मी कैल्मिनी ग्यूटिन, ऐसा कुछ नाम है ना, बेसिलस कैल्मिन ग्यूटिन। ये किसका नाम है? ये हमारा बीसीजी का नाम है, इसी के लिए दी जाती है। ठीक है सर, सब शादी में बिजी हैं। अरे किसकी शादी आ गई? सिलेक्शन नहीं हो तो शादी कैसे अच्छी होगी? Which of the following is a dominant autosomal disorder in human? देखो एक एलोट्रोप होता है, एक ऑटोसोम होता है। ऑटोसोम सब में होता है, मतलब ऐसा मैं क्या बोल रहा हूँ जो ऊपर से जा रहा है। पहली बात मुझे ये बताओ, हमारे पास टोटल क्रोमोसोम्स कितने होते हैं? हमारे पास टोटल क्रोमोसोम्स कितने होते हैं पहले तो ये बता दो। हमारे पास इतने क्रोमोसोम्स हैं, आंसर लगाना। हमारे पास कितने क्रोमोसोम हैं? बयालीस, तरतालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, पहले ये बताओ जल्दी से करेक्ट आंसर के साथ। देखो इसमें लिखा है फिनाइल कीटो यूरिया, मतलब यहाँ पे यूरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यूरिन से रिलेटेड, यूरिन में शुगर ज़्यादा आने लगती है, ठीक है, या फिनाइल कीटो यूरिन कम हो जाता है, मतलब शुगर कम हो जाती है, ऐसा कुछ होता है इसमें, है ना। ठीक है, बाकी लोग आंसर लगाओ। फोर्टी सिक्स, भाई तेईस का पेयर लगाऊं, तेईस का पेयर तो कितने हो गए? फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स हैं। तो कुछ क्रोमोसोम्स ना सब में कॉमन होते हैं, ठीक है, उनको हम बोलते हैं ऑटो, और कुछ चेंज होते हैं जिससे हमें मेल फीमेल इनके पता चलता है, तो वो सारी प्रॉब्लम है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा ऑटोसोमल डिसऑर्डर जो है वो ह्यूमन में देखा जाता है, तो वो है एल्जाइमर। एल्जाइमर में क्या होता है, थोड़ा ट्रिमर आने लगता है, भूलने लगता है, धीरे धीरे शरीर का कोई अंग काम करने लगता है, ये वैसा वाला रहता है पार्ट। इसको आप ऐसे याद रखोगे, पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल देखें। लाइकिन जो है इज एसोसिएशन, पहली बात लाइकिन जो है कौन सा पॉल्यूशन बताता है? लाइकिन जनरली हमें एयर पोल्यूशन के बारे में जानकारी देता है। अगर कहीं पर एयर पोल्यूशन तो उसके बारे में जानकारी कौन देगा? लाइकिन देगा। अब सवाल ये कह रहा है लाइकिन जो है एक एसोसिएशन है with which of the following two, algae tree, algae fungus, algae bacteria, algae legumes. Correct answer क्या रहेगा? एल्गी और फंगस। एल्गी क्या होता है? ब्लू ग्रीन एल्गी। कौन सी एल्गी है? ब्लू ग्रीन एल्गी। याद रख लोगे, ब्लू ग्रीन एल्गी को अगर मैं फंगस के साथ इस्तेमाल करता हूं तो मुझे क्या देखने को मिलेगा? तो मुझे लाइकिन देखने को मिलेगा, ठीक है। लाइकिन जनरली किसका प्रदूषण होता है? सल्फर का प्रदूषण होता है। अच्छा मुझे एक बार किंग ऑफ केमिकल्स बताना, king of chemicals, king of chemicals, correct answer क्या रहेगा? King of chemicals sir sulphur ही होगा।
सल्फ्यूरिक एसिड या सल्फर लगा दो आप, आपकी इच्छा है, ठीक है, क्लियर, मामला डन। चल भाई क्या बात है बबुआ, पढ़ाई में मन नहीं लगता, session को लाइक नहीं करोगे कैसे चलेगा। आगे चले, next question, motor skill are associated with which part of human body. Motor skill मतलब हमारे शरीर का काम करने का जो तरीका है, वो मोटर काम करती है। तो ये कह रहे हैं भाई क्या होगा करेक्ट आंसर, भाई मोटर काम करेगी। भाई पहले एक बार दिमाग देख लो जरा, ये हमारा दिमाग है, फ्रंट में दिखाई देने वाला फ्रंटल लोब, ये फ्रंटल लोब है, बीच में दिखाई देने वाला पेरेटल लोब, ये पेरेटल लोब है, लास्ट में दिखाई देने वाला ये ओसीपिटल है, और कान के पास में दिखाई देने वाला ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन टेम्पोरल है। अब ध्यान से सुनो, फ्रंटल लोब क्या करता है, फ्रंटल लोब मेरे लाइफ में जो भी मुझे बोलना है, डिसीजन लेना है, जजमेंट लेनी है, वो मैं फ्रंटल लोब से लेता हूँ। हमने कहा जी ट्रू है, दिमाग के बिल्कुल मतलब खोपड़ी के बिल्कुल फ्रंट साइड में है। पेरेटल लोब के बारे में अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली सेंसरी काम करता है, टच, मतलब ऐसे कहते हैं touch me touch me touch me, तो कौन बता रहा है, पेरेंट्स बता रहे हैं, पेरेंट्स बता रहे हैं ये टच मी टच मी वाला गाना, ठीक है जी। टेम्पोरल, टेम्पोरल साइडों में होता है, अगर यहाँ पे कोई जोर से मुक्का मार दे, आंखों की रोशनी गायब, डंडा मार दिया, ठीक है, तब भी आंखें जा सकती हैं, बोलना जाता है, याददाश्त जा सकती है, ये सब काम। और ओसीपिटल बेसिकली ये विजुअल के लिए काम करता है कि मेरे को क्या दिखाई देगा, ठीक है, ओसीपिटल मुझे याद रखना है। दोबारा पढ़े, हमने कहा फ्रंटल बिल्कुल फ्रंट में है, सारे डिसीजन मेकिंग, रीजनिंग वीजनिंग, लैंग्वेज सब यहीं पे होगा। पेरेटल पेरेंट्स ने कहा touch me touch me touch me, तो ये हम पापा का जो थप्पड़ है वो टच मी टच मी कर रहा है, ठीक है। टेम्पोरल के बारे में क्या हुआ, टेम्पोरल में याददाश्त जा सकती है और ओसीपिटल बेसिकली विजुअल के लिए आ सकता है। अब सवाल पे आओ, मोटर स्किल, सर ये तो सबसे अलग हुआ, सबसे अलग हुआ। चलो बाकी तो मैं जानता हूँ कि मुझे कोई भी डिसीजन लेना है, कहीं भी जाना है आना है, जजमेंट है, मूवमेंट है, फ्रंटल देखता, हाँ। Parietal touch me touch me, temporal क्या होगा भाई, टेम्पोरल याददाश्त हो गया, सुनना हो गया, ओसीपिटल विजन हो गया, दिखाना हो गया, तो बेसिकली आंसर क्या रहेगा, फ्रंटल रहेगा। आंसर क्या रहेगा, फ्रंटल रहेगा। बोलो जी क्लियर है इतना मामला क्लियर? आगे चलें, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at which stage of life cycle the silk worm yield the fibre which is used for commercial purpose. देखो सिल्क वॉर्म सबको पता है ना, जीवन चक्र के किस चरण में रेशम कीट रेशे का उत्पादन करता है जिसका उपयोग उद्देश्यों के लिए किया जाता है। करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं भाई, आज तो स्टूडेंट एक्चुअल में बहुत कम लग रहे हैं मुझे, बहुत ही कम लग रहे हैं भाई। तुम्हें session मजा आना बंद हो गया क्या आजकल? चार दिन पढ़े थे बट टिका के, उसके बाद फिर गायब सब। हाँ जी ना session को मैं वो कहता रहूँगा तो मैं अच्छा लग रहा है session, हाँ सर अच्छा लाइक तो करो, नहीं लाइक नहीं करेंगे। अब इधर देखते हैं बेसिकली होता क्या। अगर मुझे सिल्क वॉल के बारे में, सिल्क वॉल की साइकिल पढ़ते हैं, ठीक है, उधर से कीड़ा चल के आ रहा है, लार्वे क्रिएट हो रहे हैं, अंडे बन रहे हैं, एडल्ट बन रहा है। पहले क्या चाहिए हमें? कोकुन चाहिए। क्या चाहिए? कोकुन चाहिए। उसने पूछा क्या है? उसने ये पूछा है कौन सी स्टेज लाइफ में सिल्क वॉर्म जो है फाइबर रील्ड करता है, फाइबर लेके आता है, कौन सी स्टेज में है? सर कोकुन वाली स्टेज में हमें फाइबर दिखाई देता है, कोकुन वाली स्टेज में, ठीक है, याद रख लोगे हाँ या ना? क्लियर। जब हम पहले session ले रहे थे तो बच्चा था नब्बे, सौ, ठीक है, पिछहत्तर, आज मैं देख रहा हूं चालीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचास, यहीं पे रोटेट करता था, यहीं पे रोटेट करता है, ठीक है। अब पढ़ने का मन नहीं करता सर, पढ़ने का मन नहीं करता, ये हफ्ता ही ऐसा है, है ना, ये हफ्ता ही ऐसा है। क्वेश्चन का आंसर लगाओ। टेक्टोना ग्रैंडिस लिन एक साइंटिफिक नेम है, इनमें से किसका? टेक्टोना ग्रैंडिस लिन एक साइंटिफिक नेम है, इनमें से किसका? गवावा है, आंवला है, टीक है, बट टेक टिक टक टिक ये हो गया। तो टेक से टीक याद रख लेना, टेक से टीक, और बाकी सारे, बाकी तो हमें याद करने ही करने हैं। कुछ इंपॉर्टेंट मैंने मेंशन किया, जैसे मैंगो का आप याद कर सकते हो, एप्पल का याद कर सकते हो, अनार का याद कर सकते हो, पाइनएप्पल का याद कर सकते हो, एक बार मोटा मोटा तो देख ही सकते हैं, ठीक है, क्लियर है, याद रख लोगे। आगे आ जाओ, नेक्स्ट सवाल है, क्वेश्चन आता है which is the commonly known as father of microbiology. Microbiology का पापा कौन? रॉबर्ट हुक, लेनायस है, डार्विन है, A Philippines, V Leeuwenhoek. Correct answer. Microbiology का पापा कौन होगा? Who was known as father of microbiology? ताबड़तोड़ बी आंसर आ रहा है, लेनायस लगाओ, डी आ रहा है, भाई डी लगाओ ना, करेक्ट आंसर क्या लगाओ? डी लगाओ। रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट ब्राउन तो हमें याद ही है, ठीक है, इनको याद करो लिविंग सेल और न्यूक्लियस के लिए। आगे आइएगा, इनमें से कौन सा जो है cell organelle is known as suicidal bag? Suicidal bag हमने याद कर, माइटोकॉन्ड्रिया पावर हाउस है सर, पावर हाउस से लेना देना है इसका, एनर्जी को प्रोड्यूस करता है, एनर्जी प्रोड्यूसिंग है, एनर्जी प्रोड्यूसिंग होगा, एटीपी की फॉर्म में एनर्जी निकलेगी, हमने कहा हटाओ इसको। गोल्जी अपरेटस सर पैकेजिंग का काम है इसका, क्या काम है सर? पैकेजिंग मटेरियल का काम है, ये पैकेज बनाएगा। लाइसोसोम सुसाइडल बैग है। राइबोसोम प्रोटीन की फैक्ट्री है, प्रोटीन की फैक्ट्री, रटो याद करो, बाकी छोड़ो मत, प्रोटीन की फैक्ट्री होगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? लाइसोसोम। लाइसोसोम्स को क्या बोलते हैं? डाइजेस्टिव एंड सुसाइडल, डाइजेस्ट भी करेगा और सुसाइड भी कर देगा, डाइजेस्टिव एंड सुसाइडल, ये दोनों याद रखो, जो तुम्हारा मन करे वो आंसर लगा के आना। अगला सवाल है which of the following drug is used as anti diabetic drug. ये कह रहे हैं इनमें से कौन सी ड्रग को एंटी डायबिटिक, डायबिटिक मैं पहले ही बता चुका हूँ, डायबिटिक दो तरह की होती है, diabetes mellitus one, diabetes mellitus two. एक जो होती है पापा से दादा, ये वाला प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। डायबिटीज टू तुम्हारा खाना पीना, क्या तुमने खाना खाया, कैसा तुम्हारा लाइफस्टाइल है, वो टू में आ जाएगा। और third as a time of pregnancy भी हो जाती है। डायबिटीज के अंदर बॉडी में किस चीज़ की कमी है? इंसुलिन की कमी हो जाती है, इंसुलिन की लैक हो जाती है। इंसुलिन कहाँ से प्रोड्यूस होता है? पेनक्रियाज से प्रोड्यूस होता है। कौन सा सेल है सर? बीटा सेल है। जगह का नाम आइलेट्स ऑफ लैंगरहैन, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैन, याद रख लोगे, ये हमें मोटा मोटा याद रखना है। आगे आओ, क्वेश्चन क्या होगा? मेटमॉर्फिन, मेटमॉर्फिन ये मुझे याद रखना है। किसके लिए होते हैं? डायबिटीज के लिए। जिनको डायबिटिक पेशेंट है वो यहां पर याद रखना है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है, bile is secreted by which of the following part of human body. अभी थोड़ी देर पहले मैंने पढ़ा था कि अगर मेरे पास बाइल जूस है तो उसके अंदर दो चीज तरह होती है, एक होती है बिलीरुबिन, बिलीरुबिन, और एक होता है बिलीवर्डिन, बिलीवर्डिन, याद रखेंगे। ये ग्रीन कलर देता है, ये येलो कलर देता है। अगर ये ज्यादा हो जाता है तो जॉन्डिस हो जाता है, जॉन्डिस हो जाता है। तो सवाल क्या कह रहे हैं, कौन प्रोड्यूस करेगा? लीवर। लीवर क्या है? लार्जेस्ट ग्लैंड है, हमारी सबसे बड़ी ग्रंथि है। लीवर के बारे में और क्या जानते हैं? अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो इसको हम बोलते हैं हेप्टिक फेलियर। क्या बोलते हैं? हेप्टिक से रिलेट करेंगे। लीवर के पास मैक्सिमम रीजनरेट करने की पावर है, रीजनरेट सबसे जल्दी ठीक कर सकता है, रीजनरेटिव पावर, ये भी मैं याद रख लूंगा। आगे आ जाओ। Which is the condition in which the concentration of glucose in the blood is high. ये कह रहे हैं कि अगर मान लो ग्लूकोज की कंसंट्रेशन ब्लड में ज्यादा हो गई तो हम कहेंगे सर उस आदमी को क्या हो गया? ब्लड शुगर हो गया, ब्लड शुगर, या इसी को हम क्या कहते हैं? डायबिटिक हो गया पेशेंट, डायबिटिक हो गया। अब ये कह रहे हैं इसको बोलेंगे क्या? हाइपो का मतलब कम होता है, इसको तो हटाओ, इसका मतलब ग्लूकोज का लेवल कम होना, हाइपर का मतलब हाँ सर ये ज्यादा लग रहा है, तो करेक्ट आंसर नजर आ रहा है, करेक्ट आंसर नजर आ रहा है, बिल्कुल आसान। सवाल क्या था? विच ऑफ द फॉलोइंग, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, प्रोड्यूस ये करते हैं, स्टोर वहां पे करेंगे। बोलो भाई मामला समझ में आ गया। उसके बाद एफिसेमा क्या होता है? भाई सांस की प्रॉब्लम है, ब्रोंकियाइटिस में प्रॉब्लम, ब्रोंकियाइटिस की प्रॉब्लम है, सांस की प्रॉब्लम, ब्रोंकियाइटिस याद रख लोगे। उसके बाद ग्लाइकोसूरिया, ग्लाइकोसूरिया का मतलब क्या होता है? शुगर कंटेंट यूरिन में आने लगता है, शुगर यूरिन में आने लगता है, रिड्यूस हो गए, कम हो गए। बोलो भाई कुछ समझ में आया? ऊपर से गया नहीं। अगला सवाल, which of the following is the lightest radioactive element in periodic table. Periodic table के अंदर लाइटेस्ट रेडियो एक्टिव एलिमेंट के बारे में बात करें, polonium, uranium, tritium, deuterium. Correct answer में क्या लगाऊं? अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है, आंसर लगाओ क्या होगा? ट्रीटियम होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? ट्रीटियम होगा। अब रेडियो एक्टिव के बारे में जब भी हम बात करते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की यूनिट्स क्या होती है? बेकरल है, बेकरल लगा दें, हेनरी बेकरल फाउंडर आदमी है, याद रखेंगे। उसके बाद यूरेनियम की खोज की थी, यूरेनियम सबसे तगड़ा रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। वही अगर हम बात करें मैरी क्यूरी, and Pierre Curie, Marie Curie and Pierre Curie, these are the two person founder of radium polonium. याद रखो पोलैंड में रहते थे, पोलिनियम वर्ड याद रख लेना, ये इसके फाउंडर हैं। इनको दो बार नोबेल प्राइज मिला है, दो बार नोबेल प्राइज याद रखो, नोबेल प्राइज दो बार मिला है, याद रखना, एक बार केमिस्ट्री के लिए और एक बार फिजिक्स के लिए। ये तगड़ा सवाल है भाई, ये तगड़ा सवाल है। नोबेल प्राइज की शुरुआत कब हुई थी सर? नोबेल प्राइज की शुरुआत हुई थी 1901 में और तब पांच कैटेगरी में शुरुआत की गई थी। इजी क्वेश्चन। अगला सवाल, which of the following is used as non stick coating for cooking utensils? ये कह रहे बर्तन लेके आए हो, मम्मी ने कहा बेटा नॉन स्टिक लेके आना, नॉन स्टिक लेके आना, दिक्कत होगी। मोनोजाइट सैंड भाई केरला के बीचेस पर आपको मिलने वाली है ये, लगाओ आंसर। पूरा डांस वांस चल रहा है ना आजकल तो, सही कह रहे हो, शादी का माहौल छाया हुआ है एकदम। लगाओ जी answer. Coating, non sticky coating भाई टेफ्लॉन होगा, ये तो कहते हैं टेफ्लॉन होना चाहिए उसके ऊपर। आ गया। इनमें से कौन सा जो है commonly used pulp bleaching in paper industry? Paper industry में सबसे ज्यादा एज अ ब्लीचिंग इस्तेमाल होता है। ब्लीचिंग सुनते ही तो मेरे दिमाग में ब्लीचिंग पाउडर भी याद आता है। ब्लीचिंग पाउडर मैं लिख दूं, bleaching powder C A O C L two, calcium oxychloride, ये ब्लीचिंग पाउडर है। अभी कह रहे हैं पल्प ब्लीचिंग पेपर इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है, कौन सी? Glucose, isomerase, hydrogen peroxide, mixture of sodium iodine और water, mild sulphuric acid. Correct answer, correct answer hydrogen peroxide. Correct answer क्या रहेगा? हाइड्रोजन पेरोक्साइड, सीधा याद कर लो। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, which of the following gas is used in preparation of bleaching powder? अभी ब्लीचिंग पाउडर मैं थोड़ी देर पहले पढ़ा था, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। आंसर क्या लगाऊं? आंसर क्या लगाऊं? कौन सी गैस का इस्तेमाल होता है ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए? आंसर क्या होगा? क्लोरीन होगा। आंसर क्या होगा? क्लोरीन होगा। याद कर लोगे, यस और नो? क्लियर है जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाइट्रिक एसिड। हम कुछ ज्यादा स्पीड में चल रहे हैं क्या? अच्छा एक चीज मुझे बताना, C H C L three क्या बोलते हैं इसको? C H C L three क्या बोलते हैं? C H C L three कुछ याद आ रहा हो? क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म बोलते हैं ना ये, क्लोरोफॉर्म। अगला question, nitric acid does not react with which of the following metal? Nitric acid जो है रिएक्ट नहीं करता। अच्छा एक मेरे सामने याद आता है एन एन ओ थ्री, इसको क्या बोलते हैं? Chilli salt petre, chilli salt petre. और अगर मेरे सामने क्या लिखा आएगा? K N O three, K N O three क्या बोलेंगे इसको? खाली सॉल्ट पेटर, खाली सॉल्ट पेटर। अब सवाल ये है, नाइट्रिक एसिड रिएक्ट नहीं करता गोल्ड के साथ, लेकिन मैं गोल्ड को डिजोल्व कर सकता हूँ किसमें? गोल्ड कैन बी डिजोल्व किसमें सर? Aqua regia.
Aqua regia, aqua regia का फॉर्मूला बताओ, H N O three ratio H C L, मतलब वन रेशो थ्री अगर मैं लेके आता हूं तो इसमें मैं गोल्ड को डिजोल्व कर सकता हूं। बोलो भाई, बात समझ में आई? बात समझ में आई? पता नहीं मुझे ऐसे क्यों लग रहा है कि मैं थोड़ा स्पीड में करा रहा हूं, जो बिगिनर बच्चा है वो समझ नहीं पा रहा होगा, ऐसा मुझे लग रहा है बीच बीच में। अगला सवाल देखते हैं। सवाल ये कहता है, पहले सवाल को आराम से पढ़ देते हैं। इनमें से कौन सा acid can decolorise purple coloured potassium permanganate solution? Potassium permanganate, potassium permanganate का हम लाल दवाई बोलते हैं, लाल दवाई। और इसी लाल दवाई के अंदर ऑक्सीजन के चार मॉलिक्यूल होते हैं। कितने मॉलिक्यूल होते हैं? चार मॉलिक्यूल। अगला क्वेश्चन, डीकलराइज करता है, क्या चीज में डालूं? Citric acid, sulphuric acid, carboxylic acid और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। क्या डालूं मैं? लगाओ जी आंसर। ठीक है, सही है। चलो, अगर मुझे पर्पल कलर करना है तो सिट्रिक एसिड डालूंगा। क्या डालूंगा? सिट्रिक एसिड डालूंगा। अच्छा, एक चीज बताना, एस्कॉर्बिक एसिड किस विटामिन को कहा जाता है? एस्कॉर्बिक एसिड। एक सेकंड, दरवाजा बंद करो, बहुत आवाज आने लगी है भाई। सरस्वती माता को लेके जा रहे हैं, ऐसे पूजा वूजा कर रहे हैं, ठीक है। चलो, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? Ascorbic acid for vitamin C. Vitamin C याद रख लोगे। विटामिन सी की जिसको कमी लगे स्कर्वी होगा, विटामिन सी की कमी स्कर्वी होगा, ठीक है। Hydrochloric acid, hydrochloric acid HCl ही तो है ना ये। हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहाँ पे मिलता है? पेट में मिलता है, पेट में। पीएच काफी कम होता है, एक से दो के बीच में इसका पीएच भी होता है, ऐसे करके भी याद रख लेंगे। नेक्स्ट आ जाएगा, इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है वो लो टेम्परेचर को मापने का काम करता है? टेम्परेचर बड़ा डाउन है, टेम्परेचर बड़ा डाउन है, क्या आंसर दूं? टेम्परेचर बड़ा डाउन है। सबसे पहले हम थोड़ा सा एलिमिनेट करने की कोशिश करें तो हमको थोड़ा समझ में आए। आंसर लगाओ एक बार सारे बच्चे। बोर्ड कब तक आ जाएगा यार? बोर्ड आ जाएगा तुम्हारा मोस्ट प्रोबेबली परसों, परसों आ जाएगा। अच्छा, बोर्ड में ज़्यादा मजा आता है, बोर्ड में ज़्यादा मजा आता है, हाँ कहना? बोर्ड में से खूब मजा आ रहा है।
यार बोला तो भाई, मैंने बोला था सब मैसेज कर दीजिएगा भाई, मैसेज मैंने वैसे उनको डाल दिया तुम्हारा भाई एक्सटेंशन का डाल तो रखा है। चलो करेक्ट आंसर क्या लो भाई, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? क्रायोमीटर, याद रख लोगे। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? क्रायोमीटर, मोटा मोटा याद रख लेना। कीमो क्या होगा? ये वेव के लिए, कीमो किसके लिए होगा? वेव। क्रोमेटो कलर के लिए आ जाएगा, क्रोमेटो कलर के लिए आ जाएगा। और डाइगोमीटर अगर मुझसे पूछा जाए, ये भी कंडक्टेंस के लिए आता है, कंडक्टेंस के लिए, कंडक्टेंस या conductivity of power, conductivity of power इनके लिए आएगा। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या रहेगा? ए रहेगा, ए रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें भाई, तुम ना थोड़ा जोश दिखाया करो डेली जब आते हो ना ऐसे सर हम तो पढ़ने आ गए, ऐसे जोश के साथ। मैं शुरू में देखता हूँ, शुरू में क्लास शुरू अस्सी बच्चों पे, फिर पचास, फिर साठ, फिर चालीस, तो जब क्लास आते हो तो ठीक है। Next, a sulphide ore is converted into metal oxide by which of the following process. मेरे पास एक सल्फाइड ओर पड़ी है, मुझे उसको मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है, क्या करूं? रोस्ट कर दूं, एनोडाइजिंग कर दूं, कैल्सिनाइजेशन कर दूं, कार्बोनेशन कर दूं, रोस्टिंग कर दूं, ठीक है। अच्छा मैं थोड़ा सा आपको टॉपिकल वाइज लेके जाऊं क्या, या पीवाई क्यू हम रेलवे का शुरू कर दे ईयर वाइज? मैं आपको रोज पूछता हूं, तुम सजेशन देते हो सर रेलवे का करवा दो, रेलवे का मैं करवाता हूं। अगर तुम कहोगे ये ईयर वाइज करवा दो तो मैं ईयर वाइज लेके चल सकता हूं, पर उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, you have to send me the railway previous year question PDF, ठीक है। रेलवे की प्रीवियस ईयर की एक पीडीएफ मुझे भेज दो अगर किसी के पास है तो। ग्रुप तुम्हें पता ही है, जीके जीएस वाला जो ग्रुप है उसमें भेज दो, मैं उसको एलिमिनेट कर लूंगा, जो जो मुझे लगेंगे खासम खास सवाल, इंपॉर्टेंट सवाल है, ईयर वाइज उसको लेकर चले जाते हैं, ठीक है, ऐसा हम लोग कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, which of the following substance produces brisk effervescence when treated with baking soda. मेरे पास बेकिंग सोडा पड़ा है, रिएक्ट करवा दो, एक हल्की सी एफरवेंस निकल के आएगी, ठीक है। तो वेजिटेबल ऑयल डाल दूं, विनेगर डाल दूं, इथेनॉल डाल दूं, क्लोरोफॉर्म डाल दूं। वैसे इसका आंसर क्या रहेगा? एसिटिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, मतलब वो सिरका डालना है, विनेगर डालना है, C S three C C O H, या इसी को मैं इथेनोइक एसिड भी बोल सकता हूँ, इथेनोइक एसिड ये भी बोल सकता हूँ। करेक्ट आंसर समझ में आ गया भाई, इसके अंदर आंसर होगा बी। अनअकैडमी क्लास कब होती है? वैसे जनरली मैं फाइव पी एम पर क्लास ले रहा हूँ कल से, बट टाइम ऊपर नीचे होता रहता है। टॉपिक वाइज लेके जाएं क्या? चलो यार टॉपिक वाइज शुरू करते हैं। कल तुम्हारा टॉपिक होगा, कल तुम्हारा टॉपिक होगा, अब अपडेट कर दिया जाएगा तुम्हें। Liquefied petroleum gas is a mixture of which of the following two component. LPG किसके कंपोनेंट से मिलकर बना है? Butane propane, methane propane, isobutane propane, methane isobutane. भाई ये बिल्कुल याद है, ब्यूटेन और प्रोपेन होगा। और सिगरेट लाइटर में भी तो यही होता है, सिगरेट लाइटर में भी तो क्या होता है सर, ब्यूटेन ही तो होता है, याद रख लोगे? हाँ सर याद है हम लोगों को। अगला सवाल देखिएगा, अगर हम ये कहते हैं मेरे पास कोका कोला पड़ी है, लेके आ भाई कोका कोला लेके आ, बैठ के पियेंगे, ठीक है, मैं लूंगा यार, लूंगा, शुरू कर दूंगा। आजकल तबीयत थोड़ी खराब नहीं, इसीलिए मैं यार कोकोला लेके आ रहा हूँ। प्रेजेंस है इनमें से किस कौन से एसिड की? ये कोकोला रखे सामने, एसिड बताओ। एसिडिक तो सिरके में होगी, चीटी काटी की तो ये वाली, इमली में बचा क्या? फॉस्फोरिक एसिड। बचा क्या? Phosphoric acid. इस बार के पेपर में बहुत तगड़ा सवाल आया था, इधर आओ जरा। पेपर में इस बार सवाल आया था, मैं बता दूं तुम्हें, बटर में कौन सा एसिड होता है और ब्यूटारिक ऑप्शन में दिया होता। अनियन में कौन सा होता है? ग्लूटामिक। ठीक है, और बताता हूँ क्या आया था ऑप्शन में। सिरका विरका ये सब हमें याद है, इन ये इनमें कोई नहीं पूछ रहा। एप्पल में मालिक एसिड कोई नहीं पूछ रहा। अगला बताता हूँ तुम्हें, ये क्वेश्चन आया था, कोकोनट के तेल में कौन सा होता है और ऑप्शन में था कैप्रिलिक एसिड। भाई ये वाले सवाल आजकल ज्यादा आने लगे हैं। और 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 सोयाबीन ऑयल में कौन सा होता है? लिनोलिक एसिड। ये तगड़े सवाल हैं। कोकोनट मिल्क में लॉरिक एसिड, ये हैं तगड़े सवाल, इनको रटो। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट फ्रूट्स हैं, ये सारे हमारे अलग अलग एसिड किसमें क्या क्या मिलता है। इस टेबल को भी याद कर लोगे ना, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन कर लोगे। ठीक है, चलो अगला सवाल देखते हैं। Which of the following gas is used in manufacture of वनस्पति घी? वनस्पति घी बनाने में इनमें से किसका योगदान होता है? नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का और हाइड्रोजन का। वनस्पति घी के बारे में अगर हमसे बात की जा रही है तो याद रख लेना, वनस्पति घी में हम हाइड्रोजन या जनरली इसको हाइड्रोजिनेशन भी बोल देते हैं। वनस्पति घी का निर्माण हाइड्रोजिनेशन प्रोसेस के थ्रू होता है। कोई बच्चा मुझे बताओ, वनस्पति घी बनाने में कोई कैटलिस्ट का इस्तेमाल करते हैं, कौन सा कैटलिस्ट है? वनस्पति घी बनाएंगे, ये कैटलिस्ट का इस्तेमाल करेंगे, कौन सा कैटलिस्ट होगा? हाँ जी, निकल तो नहीं है, निकल तो नहीं है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखते हैं। चलो भाई, सवाल ये है, which of the following apparatus is used to test acidity of aqueous solution? Aqueous solution की एसिडिटी मापने का काम करता है कौन? भाई कोई भी सॉल्यूशन एसिड है, बेस है, पीएच मीटर से पता लगाओ, यहां से ह्यूमिडिटी पता लगाओ, लैक्टो से लैक्टिक एसिड बताओ, कैलोरीमीटर से हीट बताओ, तो आ गया मेरा आंसर। आ गया कि नहीं मेरा आंसर? हाँ कि ना? ठीक है। अब एक और बढ़िया चीज, बढ़िया चीज क्या है, आप लोगों के लिए चल रहा है unlock offer, using the code examo, unlock offer use करें, जहां पर आपको दो साल का subscription two five two five four nine, एक साल का सब्सक्रिप्शन टू थ्री डबल नाइन में मिलने वाला है। सत्रह तक वैलिडिटी है, ये आपको ले सकते हो। ऊपर से हमारे जितने बैचेज हैं इनमें इनरोल करो। कोई फाउंडेशन करना चाहता है तो ट्रिपल नाइन में, एएलपी के लिए सेवन डबल नाइन में और रेलवे पुलिस फोर्स के लिए एट डबल नाइन में आप इन बैचेज को इनरोल कर सकते हो। मैथ्स के लिए रेमो सर की बुक परचेज कर सकते हो, मिनिमम कोर्स बचता है। अब मैं आपको अपनी क्लासेस के बारे में बता देता हूँ कि मेरी क्लासेस कौन कौन सी चलती है, कब कब चलती हैं। सबसे तगड़ी चीज़ जो आप लोगों के लिए आएगी ना, जो अभी तक मेरे मेरे को लगता है कि डिलीवर नहीं हुई है, स्टैटिक जीके का कंप्लीट बैच आएगा।
स्टैटिक जीके, और ये सुपर से ऊपर वाला बैच रहने वाला है, ये वाला बैच, ठीक है। और पॉलिटी का फाउंडेशन बैच शुरू होगा फरवरी के एंड में, इकोनॉमिक्स अभी चल रही है, तो ये तीन चार चीज़ें आप इनरोल आप कर सकते हो मेरे साथ, और इससे अगले महीने प्रैक्टिस बैच आएगा। तो ये चार चीज़ें जो है जो अभी मैं आपको डिलीवर करूंगा अगर आप अभी ज्वाइन करोगे तो, ठीक है। चलो जी, तो आज के लिए फिर इतना ही session. इस क्लास का पीडीएफ I think मुझे बार बार बताने की जरूरत नहीं है, इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, इसका पीडीएफ मिलेगा आपको G K G S by Deepak Sharma, यहाँ पर जाना है और इसका पीडीएफ प्राप्त करना है और आराम से पढ़ना है। और जो बच्चे session को देखते हैं ना, लाइक ज़रूर करते रहा करो, लाइक से मत शर्माया करो, लाइक तुम्हारा अधिकार है, ठीक है। चलो, तो आज के लिए इतना ही, बाय, टेक केयर, मिलते हैं आप लोगों से।